कर्क राशि वालों के लिए 2023 के साल में कुछ संघर्षकारी स्थितियां इस वर्ष में आपके सामने आती जाती रहेगी तथा कई चुनौतियों का भी इस वर्ष में आपको सामना करना पड़ेगा। आपकी नौकरी व किसी प्रकार का आपका कोई कामकाज आदि में भी कुछ रुकावटें या फिर उलझने आपके सामने बनती रहेगी। आपको इस वर्ष में अपने लक्ष्य पर दृढ़ रहना होगा। मन लगाकर कोई भी काम आपको करना आवश्यक है। आपको व्यर्थ की चिंता व टेंशन नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपके मन में कई तरह के विचार इस वर्ष में आते रहेंगे। ज्यादा सोच तथा टेंशन से आपका शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य भी इस वर्ष में बिगड़ सकता है। कभी-कभी आपके मन में निराशा जैसे भाव भी इस वर्ष में उत्पन्न होते रहेंगे और जिस कारण से इस भाव के उत्पन्न होने से आपका सकारात्मक की ओर ध्यान कम जाएगा। अगर आपके सामने ज्यादातर यही स्थितियां उत्पन्न होती हैं तो आपके लिए बेहतर यही होगा कि आप ज्यादातर सुखद पहलू पर ज्यादा ध्यान दें तथा बिना मतलब का आप न सोचें और आप अपने काम के प्रति ज्यादा ध्यान रखें और अपना उत्साह भी इस वर्ष में बनाए रखें और ज्यादा पूजा आदि पाठ के प्रति अपना ध्यान ज्यादा केंद्रित करें। इस साल में कुछ गोचर ग्रहों की वजह से आपका मन विचलित इस वर्ष में बनता ही रहेगा, जिस कारण से आपको बिना वजह की टेंशन या चिंता बनी रहेगी। कर्क राशि वालों के लिए इस साल में प्रयास करना जरूरी है, क्योंकि इस साल में आपके जो कार्य हैं वह अवश्य बनेंगे अगर आप उस कार्य के प्रति मेहनत करते हो। उस कार्य में थोड़ा सा टाइम तो लग सकता है, परंतु आपकी की गई मेहनत आपको अवश्य सफलता की ओर ले जाएगी। आपको अपने खान पान के प्रति भी विशेष इस वर्ष में सावधानी बरतनी जरूरी है। ज्यादा स्वादिष्ट भोजन आपके स्वास्थ्य को खराब कर सकता है, जिस कारण से आपको स्वास्थ्य के प्रति दवाइयों का सेवन भी करना पड़ सकता है। आपको इस साल में विशेषकर किसी भी काम को अपने हाथ में तभी लेना चाहिए जब आपको अपने ऊपर पूरा आत्मविश्वास हो, अन्यथा आपको हर किसी कार्य के प्रति अपना हाथ नहीं बढ़ाना चाहिए, नहीं तो आपको आगे काफी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ेगा। इस साल में आपके परिवार कुटुंबी जनों का अच्छा सहयोग आपके साथ बना रहेगा। यह सहयोग आपको अनेक परेशानियों से बचाएगा।
आपको अपने गुप्त शत्रुओं से विशेषकर सावधानी बरतनी इस वर्ष में जरूरी है, अन्यथा किसी षड्यंत्र के तहत आपकी छवि को खराब करने का प्रयास किया जाएगा आपके दुश्मनों के द्वारा। और आपके ऊपर भी ऐसा हो सकता है कि बड़े-बड़े लालछन भी लगाए जा सकते हैं। अगर ऐसी स्थितियां आपके साथ ज्यादा बनेगी या आपके दुश्मन आपके ऊपर ज्यादा हैवी होंगे तो आपको इनसे बचने का उपाय जरूर कर देना चाहिए और आपके लिए यह उपाय आवश्यक हो जाएगा। स्त्रियों तथा महिलाओं के लिए यह वर्ष शुभ फल देने वाला रहेगा। नौकरी आदि में भी आपको लाभ मिलेगा। विद्यार्थियों के लिए इस वर्ष में अति आत्मविश्वास से आपको बचना पड़ेगा। अपने लक्ष्य पर आपको केंद्रित होकर के पढ़ाई करनी अति आवश्यक है। किसी प्रकार का आलस्य व लापरवाही आपके नंबरों में कमी लाएगा। अब मैं आपको उपाय बताता हूं कि आपने इस वर्ष में विशेष उपाय क्या करना है, किस हिसाब से आपने उपाय करना है। आपने अपनी जन्म कुंडली, वर्ष कुंडली के हिसाब से उपाय करना है। ऐसा हो सकता है कि आपकी गोचर स्थिति कुंडली में कुछ ग्रहों की स्थितियां सही नहीं है या आपकी वर्ष कुंडली या जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थितियां सही नहीं है, जिस कारण से आपको इस वर्ष में काफी अगर ज्यादा दिक्कतें हो रही हैं तो आपको तब उपाय करना है। यह वर्ष उन लोगों के लिए सही है जिनकी वर्ष कुंडली, जन्म कुंडली तथा गोचर कुंडली में ग्रहों की स्थितियां अच्छी चल रही है, उनके लिए उपाय करना जरूरी है जिनको ज्यादा दिक्कतें हो रही हैं।